नमस्कार मैं हूँ वज्या और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट बनाएंगे साल 1982 में रूलीज हुई इस फिल्म में अमिता बच्चन और हेमा मालीनी लीड रोल में थे और ये फिल्म काफी ज्यादा पसंद की गई थी और आज भी जब भी ये फिल्म हम देखते हैं तो एक ताज़गी महसूस करते हैं बहतरीन फिल्मों में से एक है फिल्म स सकता अब फिल्म से जुड़े सोर्सेस की माने तो रोहित और फरा दो वजहों के चलते इस फिल्म में दिपिका को बतौर हेरो इंड कास्ट करना चाहते हैं जी हां हो सकता है किस फिल्म में दिपिका नजर आए अब इसकी क्या है वज़ज यह हम आपको बताते हैं पहली इस फिल्म के रीमेक में लीड आक्टर के करदार के लिए शारुखान और अक्षे कुमार जैसे सितारों के नम सामने आ रहे थे पर खबरों की माने तो इस फिल्म के लिए रिदिक रोशन को चुना गया है बात की जाए दिपिका की तो उन्होंने अपनी नई फिल्म छपाक की शूटिंग खत्म की है इस फिल्म के लिए उन्होंने काफी मेहनत की है वो इस फिल्म में एसिट अटैक सर्वाइवर बनी है उनके लुक को देखकर हर कोई है इसके लिए उन्होंने काफी ज्यादा मेहनत की थी इस फिल्म की शूटिंग के लिए वो दिल्ली भी आय थी और दिल्ली में भी कई फोटोज उनके वारिल हुए थे फिल्म चपाग के सेट से, तो वहीं पर बात करें, रितिक के वाग फ्रेंट की, तो रितिक की नए फिल्म सूपर थर्टी सिनेमा घरों में एंट्री मारने को तयार है, इस फिल्म के लिए रितिक ने भी काफी मेहनत की इसके अलावा रितिक ने सोशल मीडिया पर भी फिल्म को काफी जादा प्रमोट किया इस फिल्म के कई पोस्टर्स रिलीज हुए जिसमें रितिक बहुत ही शांदार नज़र आ रही है वेल आपको बता दें अगर सत्ते पे सत्ता फिल्म में दिपिका की एंट्री होती है तो दिपिका इस फिल्म के जरिये फरा के साथ दूसरी बार काम करती नज़र आएंगी तो वही रोहित शटी के साथ भी वो दूसरी दफा फिल्म करेंगी दिपिका और रितिक को फैंस कई साल से फिल्मों में देखने की इच्छा जटा रहे थे लेकिन ऐसा मुम्किन नहीं हो पर ऐसे में माना जा रहा है कि रोहित और फरा की बदौलत इनके फैंस को जबरदस्त तो फ़ा मिलने वाला है फिल्हाल इंतजार करते हैं सत्ते पे सत्ता के रिमे की अगली अपडेच पर इस वीडियो में बस इतना ही